हेलो दोस्तों, Zakir New English Teacher के सभी aspirants का मैं जाकिर अली एक बार फिर से welcome करता हूं। फ्रेंड, आज के इस सेशन में हम English grammar के कुछ important question लेकर आए हैं। दोस्तों, our target is your success. जी हाँ दोस्तों, आपकी कामयाबी ही हमारा मकसद है। तो बिना किसी देरी के हम आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें और बेल आइकन प्रेस कर लें, जिससे आपको नोटिफिकेशन आसानी से मिलता रहे। दोस्तों, किसी भी परीक्षा की, किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी करना चाहते हैं तो बेहतरीन और एकमात्र लाजवाब कॉन्सेप्ट के साथ अच्छा प्लेटफॉर्म वो सिर्फ और सिर्फ Zakir New English Teacher है। जी हाँ दोस्तों, चलिए पहला क्वेश्चन आपकी अपनी स्क्रीन पर। दोस्तों, सबसे पहला क्वेश्चन है, the man whom I thought was thoroughly honest proved to be a swindler. दोस्तों, इसका हमें बताना है कि करेक्ट क्या है। इसमें the man whom I thought was thoroughly honest proved a swindler, the man who I thought was thoroughly honest proved to be a swindler, या friend the man to I thought was thoroughly honest proved to be a swindler. क्या होगा इनमें से, या कोई सुधार नहीं? जी हाँ दोस्तों, चूँकि यहाँ कोई गलती नहीं है तो इसलिए इसमें नो इम्प्रूवमेंट होगा। जी हाँ, सबसे पहला क्वेश्चन है और उसका सही आंसर होगा वो डी होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर सेकंड की बात करते हैं। दोस्तों, अगले पार्ट में क्या गलती है देखना चाहेंगे अगले क्वेश्चन में। तो riding upon his horse the tiger jumped at him. तो इसका सही आंसर क्या होगा? क्या riding upon the tiger the horse jumped at him, the tiger jumped at him while he was riding upon his horse, the tiger roared at him while he was jumping upon his horse, या नो इम्प्रूवमेंट। क्या इसका सही आंसर होगा दोस्तों? इसका सही आंसर क्या होगा? जी हाँ, क्वेश्चन नंबर सेकंड का सही आंसर क्या होगा? जी हाँ दोस्तों, इसका सही आंसर होगा B, the tiger jumped at him while he was riding upon his horse.
चीते ने उस पर छलांग लगाई जबकि वह अपने घोड़े पर जा सवारी कर रहा था। ठीक है, तो हमारा सही आंसर होगा वो होगा बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लिख लेते हैं, question number three. Question number three कहता है in black and white must have your down. जी हाँ दोस्तों, इसका सही आंसर क्या होगा? क्या ए होगा I must have in black and white your terms now, I must have your terms in black and white down, I must have your terms down in black and white, या नो इम्प्रूवमेंट। सही आंसर इसका क्या होगा? क्वेश्चन नंबर थ्री का सही आंसर क्या होगा? जी हाँ दोस्तों, क्वेश्चन नंबर थ्री का सही आंसर होगा C, I must have your terms down in black and white. ठीक है दोस्तों, ये इसका सही आंसर होगा। ठीक है दोस्तों, इन ब्लैक एंड वाइट क्या है? ये इन ब्लैक एंड वाइट क्या है? एक ईडियम है। ठीक है दोस्तों, ये एक ईडियम है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर क्या कहता है? कह रहा है when we came out of the restaurant it was half past eleven. जब मैं रेस्टोरेंट से निकला तब, जब मैं रेस्टोरेंट से निकला तब साढ़े ग्यारह बजे थे, यानी ग्यारह बजकर तीस मिनट हुए थे। तो इसका सही आंसर क्या होगा? When we had come out of the restaurant होगा, ये after we came out of the restaurant होगा, when we have come out of the restaurant होगा, ये नो इम्प्रूवमेंट होगा। जी हाँ, इसका सही आंसर क्या होगा? क्वेश्चन नंबर फोर का सही आंसर क्या होगा फ्रेंड? तो क्वेश्चन नंबर फाइव का, सॉरी क्वेश्चन नंबर फोर का सही आंसर क्या होगा? तो देखिए friend, when we came out of the restaurant, जी हाँ, it was half past eleven, तो when we बिल्कुल सही है, इसमें कोई गलती नहीं है, तो नो इम्प्रूवमेंट होगा। ठीक है फ्रेंड, अब क्वेश्चन नंबर फाइव पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव का सही आंसर क्या होगा? A person who is bad in spelling is known as, जिसकी स्पेलिंग ख़राब है ऐसा व्यक्ति क्या कहलाता है? फिलोगाइनिस्ट कह सकते हैं, फिलोलॉजिस्ट कहेंगे या कैकोग्राफिस्ट कहेंगे या नन ऑफ एबव कहेंगे। जी हाँ, देखिए दोस्तों, तो च-, सबसे पहले इसके ऑप्शंस पर हम चर्चा कर लेते हैं। तो ये फिलोगाइनिस्ट जो है वो क्या है? अ फिलोगाइनिस्ट जो होता है वो हाईली स्टीम रखता है, यानी बहुत ज़्यादा लव रखता है वुमेन से। तो ये लवर ऑफ वुमेन हो गया, तो ये तो होगा नहीं हमारा, ठीक है फ्रेंड। फोनोलॉजिस्ट, फोनोलॉजिस्ट जो होता है फ्रेंड वो क्या होता है, जो भाषाएँ होती हैं उसका अध्ययन करने वाला, उसकी भाषा के साउंड का, भाषा के ध्वनि का अध्ययन करने वाला होता है साउंड का, तो ये भी नहीं होगा। अच्छा, नन ऑफ these, ये नन ऑफ एबव भी नहीं होगा, कैकोग्राफिस्ट हो सकता है। जी हाँ फ्रेंड, इसका सही आंसर जो होगा वो सी होगा, कैकोग्राफिस्ट। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ चलते हैं। क्या कहता है, one who works for the welfare of people in general. तो देखिए क्या है इसका सही आंसर। क्वेश्चन नंबर सिक्स का सही आंसर क्या है? एसेंट्रिक है, अल्ट्रुइस्ट है, लिबरल है, इगोइस्ट है। जी हाँ फ्रेंड, इसका सही आंसर क्वेश्चन नंबर सिक्स का सही आंसर क्या होगा? तो देखिए इसेंट्रिक तो सनकी हो गया, तो ये तो होगा नहीं, ठीक है। लिबरल आज़ाद हो गया, ये भी नहीं होगा। इगोइस्ट अहमवादी होगा, ये भी नहीं होगा। जी हाँ दोस्तों, ये अल्ट्रुइस्ट होगा। अल्ट्रुइस्ट का अर्थ होता है जो दूसरों के भलाई के लिए काम करता है, भलमनसाहत के काम करता है। तो यहाँ आंसर हमारा बी होगा। सिक्स में हम बी के साथ जाएंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये सब प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन हैं जो आपके एग्जाम्स में आए हुए हैं। तो क्वेश्चन नंबर सेवन क्या कहता है? A collection of small coloured flags is called. छोटे झंडों का, जो छोटे रंगीन झंडों का समूह है वो क्या कहलाता है? ट्रूप कहलाता है, बोलिपचरी कहलाता है, बंटिंग कहलाता है या नन ऑफ these. जी हाँ दोस्तों, देखिए ट्रूप जो होता है ये एक्टर का समूह होता है ट्रूप, ठीक है, तो ट्रूप तो होगा नहीं, ठीक। इसके बाद में जो वॉलंटरी होता है वो ऐसा पर्सन होता है जो फिजिकली या स्पेशली सेक्सुअल एंजॉयमेंट करता है, तो ये भी नहीं होगा। यानी ये सेक्सुअल एग्जाम, सेक्सुअल एंजॉयमेंट जो करता है वो वॉलंटरी होता है, तो ये नहीं होगा। बंटिंग हो सकता है। जी हाँ दोस्तों, इसका सही आंसर जो होगा वो हमारा बंटिंग होगा, ठीक है फ्रेंड। क्वेश्चन नंबर सेवन का आंसर सी बंटिंग होगा, ठीक है।
चलिए क्वेश्चन नंबर एट को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ क्या कहता है? कह रहा है ग्रेजुअल रिकवरी फ्रॉम इलनेस, जो बीमारी है उससे सही तरीके से जो रिकवरी होती है उसको क्या पैनेसिया कहते हैं, कन्वालिसेंस कहते हैं, प्यूट्रिफैक्शन कहते हैं या नन ऑफ these कहते हैं। सही आंसर इसका क्या होगा दोस्तों? जी हाँ, पैनेसिया रामबाण यानी सभी बीमारियों का इलाज, ये तो हो नहीं सकता, ठीक है। और प्यूट्रिफिकेशन जो है फ्रेंड वो भी इसका सही आंसर नहीं है, क्योंकि प्यूट्रिफिकेशन जो है द प्रोसेस ऑफ डिके या रोटिंग होती है, जो बॉडी में सड़न पैदा हो जाती है, कोई ऑर्गन ख़राब होने लगते हैं, तो उसके लिए कहेंगे तो ये भी नहीं होगा। तो इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों वो क्या होगा? वो होगा कन्वालिसेंस। जी हाँ, बी होगा इसका राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर एट का सही आंसर होगा वो बी होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नौ क्या फ्रेंड, क्वेश्चन नंबर दस क्या कहता है इसको देख लेते हैं। I can not remember where that dash my pen. क्या डिड आई लीव हो जाएगा, I left हो जाएगा, I had left हो जाएगा या I would I would have left हो जाएगा। तो इसका सही आंसर क्या होगा? क्वेश्चन नंबर नौ का सही आंसर क्या होगा? देखिए फ्रेंड, इसका सही आंसर देखिए, I can not remember, मैं मुझे याद नहीं है या मैं याद नहीं कर सकता, वेयर I left, मैंने कहाँ खोया, इसका सेंस क्या है, मैंने कहाँ खोया, ठीक है। तो यहाँ पास्ट का सेंस आ रहा है, किसका सेंस आ रहा है? पास्ट का, तो इसीलिए लेफ्ट इसका सही होगा। जी हाँ, क्वेश्चन नंबर नाइन का बी आंसर होगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर टेन को देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर दस क्या कहता है friends, B divided the property that dash several parts. तो क्या इनटू होगा, विद होगा, अमंग होगा या ऑफ होगा? क्या होगा इसका सही आंसर? <clears throat> सही आंसर क्या यहाँ क्या होगा फ्रेंड? देखिए फ्रेंड, इसका जो स्ट्रक्चर होता है वो क्या होता है, वो क्या होता है, डिवाइड, डिवाइड समथिंग, ठीक है, डिवाइड समथिंग जो है, ठीक है फ्रेंड, तो इनटू होगा, डिवाइड समथिंग इनटू, ठीक है फ्रेंड।
अब देखिए कोई भी चीज़ जो है वो किसी में बटेगी, तो इसका सही आंसर ए होगा। जी हाँ फ्रेंड, डिवाइड समथिंग इनटू, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर इलेवन को देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह क्या दोस्तों, क्वेश्चन नंबर ग्यारह को देख लेते हैं। It was very generous that dash you to offer to help me. तो क्या अबाउट आएगा इसमें, फ्रॉम आएगा, ऑफ आएगा या फॉर आएगा? दोस्तों इसका सही आंसर क्या होगा? तो देखिए दोस्तों यहाँ क्या आएगा, तो देखिए यहाँ जो आता है फ्रेंड, तो यहाँ देखिए इट वाज वेरी जनरस, ठीक है। जनरस के बाद अगर कोई यू कोई पर्सन है, जनरस के बाद कोई पर्सन है तो ये अपने साथ ऑफ लेता है। अब ऑफ हमारा क्वेश्चन नंबर सी है, ठीक है, तो सी वाला जो है हमारा वो राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर इलेवन में सी हमारा राइट आंसर होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व को देख लेते हैं क्या कहता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये आपके पी वाई क्यू। तो क्वेश्चन नंबर बारह कह रहा है I always dash dash his courage. तो एडमायरेशन आएगा, एडमायर आएगा, एडमायर्स आएगा या डिड नॉट एडमायर आएगा। तो देखिए दोस्तों एडमायरेशन तो एक नाउन है, ठीक है, तो एडमायरेशन तो आएगा नहीं, ठीक है। अब आप देख लीजिए डिड नॉट एडमायर्ड, तो डिड के साथ एडमायर्ड यानी सेकंड फॉर्म, ये तो वैसे ही गलत हो गया, ये आएगा नहीं, ठीक है। अब बचते हैं दो, चूँकि देखिए ऑलवेज जो है वो प्रेजेंट इंडेफिनिट है, ऑलवेज क्या है, प्रेजेंट इंडेफिनिट की ओर इशारा कर रहा है, ठीक है। अब प्रेजेंट इंडेफिनिट में या तो एडमायर आना चाहिए या एडमायर्स आना चाहिए। अब चूँकि फ्रेंड, चूँकि फ्रेंड आई के साथ क्रिया की सीधी फर्स्ट फॉर्म लगती है तो एडमायर ही बेटर ऑप्शन है। जी हाँ, तो बी इसका सही ऑप्शन होगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन की तरफ चलते हैं। कह रहा है, क्या कह रहा है, his dash dash is always important. तो अब चूंकि फ्रेंड इज है, इससे पहले जो लगेगा वो नाउन होगा या प्रोनाउन होगा। चूँकि इससे हिज पहले रख रखा है तो इसलिए नाउन होगा। अब एडवाइस <clears throat> वर्ब है, ये हो नहीं सकती, ये एडवाइस वर्ब है, ये भी नहीं हो सकती। एडवाइस्ड कोई शब्द नहीं होता। तो फ्रेंड इसका सही सही आंसर होगा हमारा वो एडवाइस होगा। जी हाँ, ए। क्वेश्चन नंबर थर्टीन जो है वो अपने साथ में ए लेगा। जी हाँ, advice is the right answer, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की तरफ चलते हैं। क्या कह रहा है, कह रहा है If he dash he dash got sorry get there in time, तो क्या आएगा? देखिए फ्रेंड, देखिए इफ क्लॉज है ये, ठीक है, तो रैन और रेंस ये होगा नहीं क्योंकि एक पास्ट और एक प्रेजेंट ये हो नहीं सकता, ठीक है। रन और मस्ट ये भी नहीं होगा, रन्स और वुड ये भी एक पास्ट एक प्रेजेंट है। तो अब फ्रेंड बचता है हमारा रन्स और विल, तो ही के साथ रन्स बिल्कुल चलेगा, ठीक है, और ही के साथ विल ये भी चलेगा क्योंकि इसका स्ट्रक्चर होता है पहले प्रेजेंट और दूसरा फ्यूचर, ठीक है, पहला प्रेजेंट में और दूसरा फ्यूचर में, ठीक है। तो जो हमारा करेक्ट आंसर होगा वो होगा हमारा बी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 14 का सही आंसर होगा बी। चलिए अब क्वेश्चन नंबर 15 की तरफ चलते हैं। There is hardly dash dash problem that unsettles him, तो क्या मैनी आएगा, सम आएगा, एनी आएगा, फ्यू आएगा, क्या आएगा फ्रेंड? क्वेश्चन नंबर 15 का सही आंसर क्या होगा? देखिए फ्रेंड, यहाँ जो है नेगेटिव प्रोनाउन जो होता है वो नेगेटिव वर्ड, जैसे ये नेगेटिव वर्ड है हार्डली, हार्डली क्या है, नेगेटिव वर्ड है, ठीक है फ्रेंड। तो वो कोई अपने साथ में क्या लेगा फ्रेंड, वो अपने साथ में क्या लेगा, क्योंकि हार्डली है, स्कैर्सली है, क्या क्या स्कैर्सली है या हार्डली है फ्रेंड, ये इनका सेंस होता है नो, ठीक है, ये नेगेटिव मीनिंग रखते हैं। तो अब नेगेटिव मीनिंग ये रखेंगे तो इनके साथ में डबल नेगेटिव तो लगाएंगे नहीं, तो क्या लगाएंगे यहाँ पर, ठीक है, सॉरी स्केर्सली, एक मिनट, स्केर्सली और हार्डली इनका अर्थ नो है, तो ये पॉजिटिव मीनिंग लेंगे, ठीक है। अब positive meaning sorry negative meaning हो गया इनका। अब हार्डली नेगेटिव है तो क्या लगेगा इसके साथ में, एनी लगेगा, क्योंकि मैनी लग नहीं सकता, क्योंकि प्रॉब्लम सम नहीं लग सकता, फ्यू नहीं लग सकता, तो इसलिए एनी ही आएगा, ठीक है दोस्तों। और हमेशा जो स्कार्सली है, हार्डली है, वो अपने साथ में एनी ही लेता है। अगला क्वेश्चन है, कह रहा है क्वेश्चन नंबर 16 क्या कह रहा है कि none dash the brave deserve to be honoured. तो फ्रेंड नन के साथ में हम क्या लगाएंगे, नन के बाद क्या लगाएंगे? तो देखिए यहाँ जो हम देख रहे हैं वो क्या है, नन नहीं, तो यहाँ या तो एक्सेप्ट होता, एक्सेप्ट, ठीक है, अब एक्सेप्ट यहाँ है नहीं तो उसका सेंस जो है वो बट देता है। क्या देता है? बट। तो अब हमारा बट कहाँ है दोस्तों? बट हमारा बी में है, तो यहाँ सही शब्द जो है बट आएगा। None but the brave deserve to be honoured, ठीक है दोस्तों, तो यहाँ बट ही सूटेबल है। ठीक, चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन क्या कह रहा है। देखिए सेवनटीन में क्या है, is Malayalam spoken by them. तो इसका एक्टिव बनाना है क्योंकि ये पैसिव में है। अब जो देखिए यहाँ ये प्रेजेंट इंडेफिनिट में इसको बनाया गया है, तो अब प्रेजेंट इंडेफिनिट का जो है वो देख लीजिए। देखिए did, did they speak Malayalam, बिल्कुल नहीं होगा। डिड मलयालम दे स्पीक, ये भी नहीं होगा। आर दे स्पीक मलयालम, तो ये भी नहीं होगा क्योंकि ये भी प्रेजेंट कंटिन्यूस का सेंस दे रहा है, ये भी प्रेजेंट कंटिन्यूस का। क्योंकि प्रेजेंट इंडेफिनिट का देखना है तो क्या है, डू दे स्पीक मलयालम, तो डी इसका बिल्कुल करेक्ट होगा। जी हाँ फ्रेंड, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं, Sita married to, Sita married Ram, तो क्या Sita was married to Ram आएगा या Sita was married to, sorry Ram was married to Sita आएगा या Ram was married by Sita आएगा या Sita was married by Ram आएगा। तो इसका सही सिनोनिम क्या होगा फ्रेंड? जी हाँ, इसका सही सिनोनिम क्या होगा? क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर एटीन का, तो क्वेश्चन नंबर अठारह में हम जाएंगे, जी हाँ फ्रेंड, बी के साथ में, Ram was married to Sita, ठीक है, Ram was married to Sita, B इसका करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर, दोस्तों अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस क्या कहता है हमारा। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन क्या कह रहा है, तो देखिए कह रहा है roses grow with abundance against this old wall in this season. तो क्या ए पार्ट में एरर है, क्या बी पार्ट में एरर है, या सी पार्ट में है, या डी पार्ट में है? जी हाँ दोस्तों, कौन से पार्ट में एरर है? दोस्तों यहाँ हम देखते हैं कि रोजेस यहाँ प्लूरल है, ठीक है, अब यहाँ दिया है कि विद अबंडेंस अगेंस्ट दिस, इस पार्ट में एरर है, ठीक है। तो यहाँ विद नहीं लगेगा, इन लगेगा, ठीक है, इन अबंडेंस अगेंस्ट दिस, ठीक है, क्योंकि ग्रो क्या है, यहाँ ग्रो जो है वो क्या कार्य कर रहा है, ग्रो जो है अपने साथ प्रीपोजिशन, ये ग्रो वर्ब का कार्य कर रहा है तो अपने साथ में इन का प्रीपोजिशन लेगा, ठीक है, इन लेगा। ये ग्रो जो है वो अपने साथ इन लेगा, ठीक है। तो यहाँ विद नहीं आएगा, इन आएगा। तो यहाँ हमारा जो सही आंसर होगा वो क्या होगा कि ये बी पार्ट में एरर है, ठीक। चलिए क्वेश्चन नंबर बीस देख लेते हैं क्या कहता है। कह रहा है it is possible to multiply this bacteria in the laboratory laboratory. तो देखिए इट इज़ पॉसिबल बिल्कुल ठीक है, टू मल्टीप्लाई ये भी ठीक है, दिस बैक्टीरिया यहाँ थोड़ा एरर है लग रहा है, इन द लेबोरेटरी ये भी ठीक है। तो अब देखिए बैक्टीरिया क्या है, प्लूरल है, ठीक है, बैक्टीरिया क्या है, प्लूरल है, तो दिस नहीं आएगा, यहाँ क्या आएगा, दीज आएगा। क्या आएगा फ्रेंड, दीज आएगा, ठीक है, दीज बैक्टीरिया हो जाएगा। तो इसके सी पार्ट में एरर है, इसके कौन से पार्ट में एरर है, सी पार्ट में, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन को देख लेते हैं। ट्वेंटी वन क्या कहता है, ट्वेंटी वन कह रहा है, चलिए दोस्तों देखते हैं क्या कह रहा है। Neelima has scored a first class in her final exams is not it. तो देखिए क्वेश्चन टैग वाला है ये फ्रेंड। तो देखिए नीलिमा हैज स्कोर्ड, तो यहाँ हैज लगा है तो यहाँ भी हैज ही होना चाहिए ना, हैज नॉट इट ऐसे होना चाहिए। तो अब यहाँ आसानी से दिख गई है कौन सी एरर है, जी हाँ यहाँ पर सी पार्ट, ये डी है, सी पार्ट में एरर है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, ट्वेंटी टू, बाईस नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है। After Newton has observed an apple fall to the ground he formulated the law of gravity. तो देखिए इसके A part, B part, C part, D part कौन से पार्ट में है। तो देखिए यहाँ पर अब आप समझ सकते हैं ये पास्ट की बात है, किसकी बात है, पास्ट की। जब एक पार्ट पास्ट इंडेफिनिट में है तो पहले उससे पहला वाला पार्ट जो होगा वो पास्ट परफेक्ट में होगा, और जब पास्ट परफेक्ट होगा तो अपने साथ में ये क्या होगा, यहाँ पर वर्ब हेड हो जाएगी, हेड ऑब्जर्व हो जाएगा, ठीक है। तो ए पार्ट में इसके एरर है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर बाईस यानी ट्वेंटी टू के ए पार्ट में एरर है। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री देख लेते हैं। Few people know, few people know.
That the climate of Shimla is better than Srinagar. तो इसमें कौन से पार्ट में एरर है फ्रेंड? तो देखिए फ्रेंड, यहाँ ए पार्ट में एरर नहीं है। That the climate of Shimla B part में एरर है, बिल्कुल नहीं है। Is that then Srinagar, तो फ्रेंड देन जो है देन इसके बाद में दैट ऑफ आता, क्या आता? दैट ऑफ आएगा। तो हमारे सी पार्ट में एरर है। जी हाँ फ्रेंड, सी पार्ट में एरर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं ट्वेंटी फोर क्या कह रहा है? कह रहा है nobody was prepared to give up their seat to the old man bending on a stick, no error. क्या ए पार्ट में एरर है या बी पार्ट में? देखिए नोबडी वाज प्रिपेयर्ड, ठीक है, टू गिव अप देयर। अब देखिए देयर यहाँ फॉल्ट है, यही एरर है। जी हाँ, नोबडी सिंगुलर है और देयर जो है वो प्लूरल है, तो ये अपने साथ में जो यहाँ जो प्रोनाउन आएगा, वो सॉरी जो पजेसिव एडजेक्टिव आएगा वो क्या आएगा? हिज आएगा। जी हाँ, ये पजेसिव एडजेक्टिव जो है वो हिज लेगा, तो इसके बी पार्ट में एरर है। जी हाँ दोस्तों, बी पार्ट में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या कहता है। He is on his way to work, he is on his way to work, क्या द आएगा, ए आएगा, दो जाएगा या कोई आर्टिकल नहीं लेगा ये अपने साथ? तो सही आंसर इसका क्या होगा फ्रेंड? देखिए वर्क जो है फ्रेंड वो अनकाउंटेबल है, ठीक है। तो जो अनकाउंटेबल नाउन है और सिंगुलर है वो अपने साथ में कौन सा आर्टिकल लेगा फ्रेंड? तो देखिए जो सिंगुलर काउंटेबल नाउन होते हैं वो अपने साथ में आर्टिकल लेते हैं, लेकिन कहीं कहीं नॉन काउंटेबल नाउन जो होते हैं या प्लूरल नाउन होते हैं वो क्या काम करते हैं, उनको आर्टिकल की ज़रूरत नहीं पड़ती है, कोई रिक्वायरमेंट नहीं होती है, तो फ्रेंड नो आर्टिकल आएगा। इसका सही जो आंसर है वो डी है फ्रेंड, नो आर्टिकल, ठीक है।
तो फ्रेंड नेक्स्ट देख लेते हैं, अच्छा आगे है नहीं, कोई बात नहीं फ्रेंड। तो कैसा लगा सेशन हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। फ्रेंड यदि आप एग्ज़ाम की बेहतरीन प्रिपरेशन करना चाहते हैं, किसी भी एग्ज़ाम की आप अच्छी प्रिपरेशन करना चाहते हैं, चाहे वो SSC हो, MTS हो, SSC CGL हो फ्रेंड, या friend TGT, PGT, KVS, nvs, friend किसी भी एग्ज़ाम की आप तैयारी करना चाहते हैं, GIC lecturer हो या Lt ग्रेड हो, तो फ्रेंड आप हमें Zakir New English Teacher, जो आपका अपना YouTube channel है, बेहतरीन English grammar, बेहतरीन वोकैब और बेहतरीन लिटरेचर के क्वेश्चन लेकर आता है सिर्फ और सिर्फ आपके लिए। यहाँ दो तरह से तैयारी की जाती है, एक आपके पॉइंट आपको कवर कराए जाते हैं, फिर उनके क्वेश्चन आपको तैयार कराए जाते हैं, टॉपिक वाइज आपको चीज़ें प्रोवाइड की जाती हैं। फ्रेंड आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो हमारे इस नंबर पर व्हाट्सएप करें, triple eight one double five nine one double five. जी हाँ दोस्तों, बेहतरीन, लाजवाब और शानदार इंग्लिश के लिए सिर्फ और सिर्फ एकमात्र platform Zakir New English Teacher. तो मिलते हैं फ्रेंड अगले वीडियो में, एक बार फिर से इसी आशा के साथ कि आप हमारे साथ जुड़ेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, लाइक करेंगे। ठीक है फ्रेंड, हमारे साथ बने रहेंगे और अपने दोस्तों को जोड़ने चाहेंगे। आप अपने घर में एक सरकारी नौकरी लेकर आएंगे फ्रेंड, अपने परिवार में खुशियाँ लाएंगे, अपने जीवन को बेहतर बनाएंगे, अपनी पढ़ाई और अपनी स्टडी का लाजवाब प्रदर्शन करेंगे। तो सिर्फ और सिर्फ Zakir New English Teacher के साथ आइए, सिर्फ आपका अपना लाजवाब कॉन्सेप्ट लेकर, लाजवाब क्वेश्चन लेकर आपके लिए हाजिर है। Thanks for watching, bye.